हेलो बच्चों, कैसे हो आप सभी। स्वागत है फिर से आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल फिजिक्स क्लासेस में। तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं अपना एनसीईआरटी की सीरीज चल रही है हमारी, जिसमें हम एनसीईआरटी की एक्सरसाइज देख रहे हैं। तो उस एक्सरसाइज में आज हमारा चैप्टर नंबर थ्री, जिसका नाम है धातु और अधातु, बहुत ही इम्पोर्टेंट चैप्टर है हमारा चैप्टर नंबर थ्री, इसको देखने जा रहे हैं। तो इस चैप्टर में आप ये देखेंगे कि धातु और अधातु की जो एक्सरसाइज है उसको कैसे सोल्व करेंगे। जो क्वेश्चन समझ ना आए वो पूछ लेना। उससे पहले वीडियो को सभी को आपको शेयर करनी है और जितना हो सके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं आज अपनी एक्सरसाइज। दिखाते हैं कहाँ है इसकी एक्सरसाइज। तो इसके लिए आपको नीचे आना होगा। एक्सरसाइज आपको सबसे लास्ट में मिलती है। ये देखिए, ये है एक्सरसाइज। एनसीईआरटी की आपकी जो बुक है उसकी एक्सरसाइज ये है। उसका पहला क्वेश्चन देखिए। पहला क्वेश्चन ये कह रहा है, निम्न में कौन सा युगल विस्थापन अभिक्रिया प्रदर्शित करता है। आपको बताना है इनमें से कौन सा है जो विस्थापन अभिक्रिया प्रदर्शित करेगा। अब ये तो आप नहीं पूछोगे कि विस्थापन अभिक्रिया क्या होती है, क्योंकि मैं आपको बता चुका विस्थापन अभिक्रिया क्या होती है। ठीक है, नहीं पता है तो पिछले वाले चैप्टर में जाइए, देखिए विस्थापन अभिक्रिया क्या होती है। तो कौन शो करेगा, इसका आंसर होगा जो आपका A G N O three होगा और कॉपर धातु होगी। अगर आप ए जी एन ओ थ्री की रिएक्शन कराएंगे, देखिए किस तरह से, A G N O three plus C U copper के साथ, तो सी यू इसको विस्थापित कर देगा, सी यू एन ओ थ्री और क्या बन जाएगा, ए जी बाहर निकल जाएगा। तो ये अभिक्रिया आपकी कौन सी होगी, विस्थापित अभिक्रिया। क्या होगी, विस्थापित अभिक्रिया। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर टू, लोहे के फ्राइंग पैन को जंग से बचाने के लिए कौन सी विधि उपयुक्त है। क्या ग्रीस लगाएंगे, पेंट लगाएंगे, जिंक की परत चढ़ाएंगे? सर हम तो सभी करेंगे। सभी करेंगे या नहीं करेंगे बताइए जल्दी। बहुत सारे इसमें लगाएंगे, सही। क्या लगाएंगे, ऊपर के सभी। लेकिन यहाँ देखिए लोहे के फ्राइंग पैन, फ्राइंग पैन वो होता है जिसमें आप खाना बनाते हैं। क्या उसमें आप ग्रीस लगा सकते हो? ग्रीस लगाकर खाना खाना बनाएंगे? नहीं। पेंट करेंगे उसके ऊपर? नहीं, उसके ऊपर जिंक की परत चढ़ाते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी सही होगा। आप इसको डी मत लिखना, यही गलती होती है, डी नहीं होगा इसका। क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी। क्या होगा, option number C correct answer, zinc की परत चढ़ाकर। चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री, कोई धातु ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करके उच्च गलनांक वाला यौगिक निर्मित करती है, यह यौगिक जल में विलय है, यह तत्व क्या हो सकता है? बताइए वो तत्व क्या होगा। कोई धातु है, जैसे मान लीजिए हम एग्जाम्पल लें कैल्शियम, यह धातु ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया की इसने, किसके साथ? ऑक्सीजन के साथ। उच्च गलनांक वाला एक यौगिक बनाया। जो यौगिक बनाया है उसका गलनांक कैसा है? उच्च है। और यह यौगिक जल में विलय है। ये यौगिक किसमें विलय है? जल में। तो आपको बताना है तत्व क्या हो सकता है। क्या कार्बन कर सकता है ऑक्सीजन से अभिक्रिया, सिलिकॉन कर सकता है, लोहा कर सकता है, और करने के बाद ऐसा पदार्थ यौगिक बनाए जिसका गलनांक उच्च हो और जल में क्या हो, वो विलय हो। तो क्या बन जाता है यहाँ पर? Calcium oxide. क्या बन जाता है? Calcium oxide. ये जो कैल्शियम ऑक्साइड होता है, ठीक है, इसका गलनांक उच्च होता है और ये यौगिक जल में क्या होता है? विलय होता है। तो क्या आंसर होगा इसका? Option number A. चलिए क्वेश्चन नंबर फोर, खाद्य पदार्थों के डिब्बों पर जिंक की बजाय टीन का लेप होता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जिंक की बजाय टीन का लेप होता है। किसका लेप होता है? टीन का। ऐसा क्यों? टीन का लेप क्यों करते हैं हम, ये आपको बताना है। खाद्य पदार्थों के डब्बों पर बताइए, क्या टिन की अपेक्षा जिंक महंगा है? महंगा और सस्ते का कोई मतलब नहीं होता, साइंस पढ़ रहे हैं आप, कोई अर्थव्यवस्था नहीं पढ़ रही कि ये चीज़ महंगी होगी या ये चीज़ सस्ती होगी। टिन की अपेक्षा जिंक का गलनांक, गलनांक मैटर करेगा। टिन की अपेक्षा जिंक अधिक अभिक्रियाशील है या टिन की अपेक्षा जिंक कम अभिक्रियाशील है। तो हमें यह पता लग गया आंसर इन दोनों में से ही कोई सा है। तो क्या ऑप्शन होगा कि जो टिन है, टिन की अपेक्षा जो जिंक है, जिंक अधिक क्रियाशील है, तो जिंक की बजाय हम क्या करेंगे? टिन का उपयोग करेंगे। क्यों? अगर हमने जिंक का उपयोग किया, यहाँ लिखा है टिन की अपेक्षा जिंक का अधिक क्रियाशील है, अगर हमने जिंक का इस्तेमाल किया तो वो जिंक खाद्य पदार्थों के डब्बे से या खाद्य से चीज़ों से क्या कर लेगा? अभिक्रिया कर लेगा, और अभिक्रिया करने के बाद कुछ नया पदार्थ बना देगा या ऑक्सीकरण हो जाएगा। तो टिन की अपेक्षा जिंक अधिक क्रियाशील है, इसका मतलब जिंक ऊपर आएगा अभिक्रियाशीलता श्रेणी में और टिन कहाँ, टिन कहाँ पर आएगा? नीचे आएगा। मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार। तो ये डायग्राम है, आप देखिए, देखिए कहाँ पर है, दिखा देता हूँ एक बार। ये देखिए, देखिए जिंक कहाँ है, ये रहा। टिन कहाँ पर है, टिंक नीचे आएगा, टिंक टिन ये रहा, ये जिंक है, ये टिन है। देखिए तो कौन ऊपर है, जिंक। जिंक अभिक्रियाशीलता में ऊपर है तो जिंक ज़्यादा क्रियाशील होगा किससे, टिन से। इसलिए हम जिंक का इस्तेमाल नहीं करते, किसका करते हैं, टिन का। किसका करते हैं, टिन का। चलिए next question, question number five. आपको एक हथौड़ा, एक बैटरी, एक बल्ब, टोर, टोर, एक बल्ब, तार एवं स्विच दिया गया। क्या दिया गया, स्विच। ठीक है, अब आपको बताना है क्या दिया गया है। क्या क्या दिया गया है? हथौड़ा लिख लीजिए यहाँ पर, हथौड़ा, बैटरी, बल्ब, तार एवं स्विच। क्या करना है? इनका उपयोग कर धातुओं एवं अधातुओं के नमूनों के बीच आप विभेद कैसे कर सकते हैं? ये क्वेश्चन है आपका। क्या क्या दिया गया है? हथौड़ा, ठीक है, क्या दिया गया है आपको? एक यहाँ लिख देते हैं, एक दिया गया आपको हथौड़ा, एक दिया गया आपको बैटरी, एक दिया गया आपको बल्ब, तार और एक दिया गया है स्विच। क्या दिया गया है? स्विच। तो इनकी मदद से आपको बताना है कि आप पहला इनका उपयोग कर धातुओं और अधातुओं के नमूने के बीच कैसे विभेद कर सकते हैं। देखिए सर, मैं क्या काम करूंगा, ये हथौड़ा लूँगा और ज़ोर ज़ोर से इस हथौड़े को उस पदार्थ के ऊपर मारूंगा। हथेड़ हथौड़े को पीट कर किस किस के किसके ऊपर पीटूंगा हथौड़ों को? जो वो पदार्थ है। अगर उसमें से एक आवाज़ आएगी, धात्विक आवाज़, क्या आएगी? धात्विक आवाज़, तो वो धातु होगा। धात्विक आवाज़ आएगी तो वो एक धातु होगा, और उसमें से आवाज़ नहीं आएगी तो वो अधातु होगा। सिंपल। अगर मैं क्या काम करूँगा, उस हथौड़े को जो भी नमूने दिए हैं उसके ऊपर मारूंगा। हथौड़े मारने पर अगर आवाज़ आएगी उसमें से, जैसे कि आपकी स्कूल की घंटी में से आवाज़ आती है, तो वो एक धातु होगी, और अगर आवाज़ नहीं आएगी तो क्या होगी? अधातु होगी। ठीक है, क्या होगी? अधातु होगी। दूसरा बताइए, दूसरा आप क्या करेंगे बताइए। तो इसमें क्या करेंगे, एक बैटरी, बल्ब, तार और स्विच, इनकी सहायता से आप एक परिपथ बनाएंगे। ये तार है, ठीक है, क्या है ये? एक तार। तार में बैटरी लगाएंगे, एक बल्ब लगाएंगे, यहाँ पर क्या लगा दिया हमने? बल्ब, और एक स्विच लगा दिया। क्या लगा दिया? स्विच। अगर इसमें विद्युत धारा प्रवाहित हो गई, मतलब अगर बल्ब जल गया, बल्ब क्या हो गया? जल गया, जल गया, तो क्या होगा? वो धातु है। क्या है? धातु। अगर बल्ब नहीं जला, बल्ब नहीं जल पाया, तो क्या है वो? अधातु है। क्योंकि बल्ब किसकी वजह से जलेगा? धातु की। धातु में ही तो विद्युत धारा प्रवाहित होती है। विद्युत धारा किसमें प्रवाहित होगी? धातु में। ठीक है, तो इसकी वजह से बल्ब जल गया तो धातु है, नहीं जला तो अधातु है। सिंपल पता चल गया हमें। दूसरा, धातुओं एवं अधातुओं में विभेदन के लिए इन परीक्षणों की उपयोगिता का आकलन कीजिए। देखिए, जो परीक्षण है उपयोगी है, क्या है? उपयोगी है, लेकिन कब? ये केवल भौतिक अवस्था के बारे में बताते हैं। किसके? भौतिक अवस्था। एक जगह ये फेल हो जाएंगे। कैसे फेल हो जाएंगे? मान लीजिए यहाँ पर आपने पदार्थ लिया, कार्बन का एक अपर रूप है ग्रेफाइट। क्या है? कार्बन का एक अपर रूप है ग्रेफाइट। अगर इस सैंपल में हमने ग्रेफाइट का यूज किया तो क्या बल्ब जलेगा? बल्ब नहीं जलेगा।
नहीं जलना चाहिए। क्यों नहीं जलना चाहिए बल्ब? क्योंकि सर ग्रेफाइट जो होता है कार्बन का अपर रूप है और कार्बन एक अधातु होती है, तो अधातु है तो नहीं जलना चाहिए, परंतु बल्ब जलेगा। बल्ब क्या होगा? जलेगा। क्यों जलेगा बल्ब? क्यों जलेगा? क्योंकि जो ग्रेफाइट होती है वो कार्बन का एक अपर रूप होते हुए भी एक इसके अंदर इलेक्ट्रिसिटी क्या हो सकती है? कंडक्ट हो सकती है। क्या होती है? कंडक्ट हो सकती है, मतलब ये सुचालक होता है। क्या होता है? सुचालक। तो इस तरह से इसकी उपयोगिता भी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स, उभयधर्मी ऑक्साइड क्या होते हैं? दो उभयधर्मी ऑक्साइड का उदाहरण दीजिए। उभयधर्मी ऑक्साइड क्या होते हैं? तो इसकी परिभाषा आप लिख सकते हैं, किसकी? उभयधर्मी ऑक्साइड की। क्या होती है उभयधर्मी ऑक्साइड की? कि ऐसे धातु के ऑक्साइड, किसके ऑक्साइड? ऐसे धातु के ऑक्साइड जो अम्ल और क्षार दोनों से अभिक्रिया करके लवण और जल बनाएंगे, उसको बोलते हैं हम क्या? अधात्विक ऑक्साइड, सॉरी उभयधर्मी ऑक्साइड। क्या बोलते हैं? उभयधर्मी ऑक्साइड। तो छठे के अगर आपको आंसर लिखना है, ऐसे धातु ऑक्साइड, ऐसे धातु ऑक्साइड जो अम्ल, जो अम्ल व क्षारक दोनों से, अम्ल व क्षारक दोनों से, दोनों से अभिक्रिया करके, दोनों से क्या करेंगे? अभिक्रिया, अम्ल से भी और क्षारक से भी अभिक्रिया करके लवण तथा जल, लवण तथा जल देते हैं, उभयधर्मी ऑक्साइड कहलाते हैं। इसका एग्जाम्पल आप लिख सकते हैं जैसे जिंक ऑक्साइड, एल्युमिनियम ऑक्साइड, ये इसके एग्जाम्पल होते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन, दो धातु के नाम बताइए जो तनु अम्ल से हाइड्रोजन को विस्थापित कर देंगे तथा दो धातु ऐसा जो ऐसा नहीं करेंगे। हाइड्रोजन को विस्थापित कौन करेगा? अभी मैंने आपको एक सीरीज दिखाई थी, तो यहाँ देखिए हाइड्रोजन कहाँ है, ये है हाइड्रोजन। क्या है ये? हाइड्रोजन। इसका मैंने शॉर्ट भी बनाया था, इसलिए आपको भेजा था ये कि आप इसको पढ़ेंगे। देखिए हाइड्रोजन, उसने पूछा दो धातु के नाम बताइए जो तनु अम्लों से हाइड्रोजन को क्या कर देगी? विस्थापित कर देगी। तनु अम्लों से हाइड्रोजन को क्या करेगी? विस्थापित। तो हाइड्रोजन को कौन विस्थापित कर पाएगा? जो हाइड्रोजन से ज़्यादा शक्तिशाली होगा, समझिए, हाइड्रोजन को विस्थापित कौन कर पाएगा? जो हाइड्रोजन से ज़्यादा शक्तिशाली होगा। ज़्यादा शक्तिशाली शक्तिशाली कौन कौन सा है? पोटेशियम भी है, ये रहा पोटेशियम भी है, सोडियम भी है, कैल्शियम, मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम, ये सब किससे शक्तिशाली होते हैं? आयरन भी है, ये सब किससे शक्तिशाली होते हैं? किससे बताइए? हाइड्रोजन से। तो इसका मतलब जो, इसका मतलब वे धातु जो तनु अम्लों से हाइड्रोजन को विस्थापित कर देगी ये सभी हैं, और जो नहीं कर पाएगी उनमें कौन कौन सा होगा? कॉपर होगा, सिल्वर होगा और गोल्ड होगा। अगर आप रिएक्शन से समझना चाहते हैं तो देखिए, अगर मैं कहूँ कि मैंने लिया है आयरन एफ ई और तनु अम्ल है H two S O four, इससे अभिक्रिया की तो आयरन हाइड्रोजन को विस्थापित कर देगा और इसकी जगह पर खुद आ जाएगा F E S O four और क्या बाहर निकाल देगा? हाइड्रोजन। क्या बाहर निकाल देगा? हाइड्रोजन। लेकिन अगर मैं आपसे कहूँ क्या एक गोल्ड ऐसा काम कर सकता है, A U plus H two S O four, क्या गोल्ड इसकी जगह पर खुद आ सकता है? ये हो सकता है A U S O four plus H two, क्या ऐसा हो सकता है? नहीं हो सकता ऐसा। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि ए यू यानी कि सोने का स्थान सक्रियता श्रेणी में हाइड्रोजन से नीचे है, इसलिए हाइड्रोजन को ये विस्थापित नहीं कर पाएगा। हाइड्रोजन को कौन विस्थापित कर पाएगा? जो हाइड्रोजन से ऊपर आएगा, और हाइड्रोजन से ऊपर इतने सारे धातु हैं और हाइड्रोजन से नीचे ये हैं। तो अगर आपको एग्जाम्पल लिखना है तनु और इन अम्लों का, तो आप क्या लिख सकते हैं? देखिए, उसने पहले पूछा है क्या, पहले लिख देते हैं जो नहीं कर पाएगी। कौन सी नहीं कर पाएगी? कॉपर, सिल्वर, गोल्ड, ये नहीं कर पाएंगी। बाकी सभी धातुएं कर देंगी हाइड्रोजन को विस्थापित। कौन कौन सी धातु कर देंगी? देखिए कौन कौन सी विस्थापित कर देगी, एफ ई कर देगी, ठीक है, और आपका क्या क्या थी? पोटेशियम थी, एफ ई, पोटेशियम, और आप लिख सकते हैं कौन सी, और बहुत सारी होती हैं, लिख सकते हैं कैल्शियम भी लिख सकते हैं, मैग्नीशियम भी लिख सकते हैं, एल्यूमिनियम भी लिख सकते हैं। ये सारी क्या कर देगी? विस्थापित, और जो हाइड्रोजन से नीचे आएगी वो विस्थापित नहीं कर पाएगी। चलिए क्वेश्चन नंबर एट, किसी धातु एम, एक धातु है एम, किसी धातु एम के विद्युत अपघटनी परिष्करण में आप एनोड, कैथोड एवं विद्युत अपघटय किसे बनाएंगे? बताना है कि किस कोई धातु है एम, उसके विद्युत अपघटनी शोधन करना है उसका विद्युत अपघटन विधि से, तो आप किसको क्या बनाएंगे? एनोड, किसको कैथोड बनाएंगे और किसको विद्युत अपघटय बनाएंगे।
बताइए। देखिए, मान लीजिए आपको परिष्करण करना है किसी धातु का, मान लीजिए आयरन का करना है। किसका परिष्करण करना है? आयरन का। आयरन का प्योरिफिकेशन करना है, जिंक का करना है, ठीक है, किसी का भी करना है आपको। तो विद्युत अपघटय क्या होता है? जो मान लीजिए ये एक इसके अंदर आपने लिक्विड भरा है, जो ये घोल है ये कहलाता है विद्युत अपघटय। क्या कहलाता है? विद्युत अपघटय। तो विद्युत अपघटय में उसका लवण लेंगे आप, क्या लेंगे? लवण। तो जो ये धातु है विद्युत अपघटय में क्या लेंगे? जो एम धातु है उस धातु का, एम जो धातु है, एम धातु का अम्लीय हुआ हुआ अम्लीय लवण विलयन। कैसा विलयन लेंगे? अम्लीय लवण विलयन, अम्लीय लवण विलयन। अब कैथोड और एनोड की बात बचती है। किसकी? कैथोड और एनोड की। देखिए कैथोड, क्या कैथोड, कैथोड पर क्या लेंगे? शुद्ध धातु की पट्टी, शुद्ध धातु जो एम है, एम की पतली पट्टी, एक पट्टी लेंगे। और एनोड पर क्या लेंगे? एनोड पर आप लेंगे क्या? अशुद्ध धातु, उसकी अशुद्ध धातु जो होगी, शुद्ध अशुद्ध धातु एम की पट्टी। मतलब जो शुद्ध धातु मिलेगी वो किस पर मिलेगी? कैथोड पर। अशुद्ध जो लेंगे वो एनोड पर, और जो विलयन लेंगे वो किसका लेगा? लेंगे उसका अम्लीय विलयन लेंगे। कैसा लेंगे? अम्लीय विलयन। क्वेश्चन नंबर नाइन, ये आपको याद रखना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन, नाइन देखते हैं क्या है। प्रत्युष ने सल्फर चूर्ण को स्पैचुला में लेकर उसे गर्म किया। ये देखिए आप, एक परखनली है, इसमें लेकर किसको गर्म किया है? सल्फर चूर्ण को। चित्र के अनुसार एक परखनली को उल्टा करके उसने उत्सर्जित गैस को एकत्रित किया। मतलब उसने क्या किया? सल्फर चूर्ण को गर्म किया। गर्म करने पर क्या हुआ कि गर्म करने पर उसने देखिए सल्फर को गर्म किया, मतलब ऑक्सीजन की उपस्थिति में, तो क्या बनी? Sulphur dioxide. क्या बनेगी? Sulphur dioxide. अब उसने क्या किया है, चित्र के अनुसार एक परखनली को उल्टा करके उसने उत्सर्जित गैस को एकत्रित किया। तो गैस कौन सी होगी? अब यही पता लग गया, सल्फर डाइऑक्साइड। कौन सी होगी? Sulphur dioxide. कौन सी गैस होगी? Sulphur dioxide. देखिए इस तरह से उसने ये लिया है स्पैचुला में, ये जो आप छन्नी सी देख रहे हैं, इसके अंदर क्या लिया है? एक सल्फर पाउडर। इसको गर्म किया, करने के बाद गैस बनी, इस गैस को इसमें एकत्रित कर लिया। और कौन सी गैस बनी है ये? Sulphur dioxide. गैस की क्रिया क्या होगी बताना है, गैस की क्रिया क्या होगी।
सूखे लिटमस पत्र पर और गीले लिटमस पत्र पर, दोनों पर बतानी है क्या होगी। तो जो सूखा लिटमस पेपर होगा उस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, प्रभाव नहीं पड़ेगा। सूखे लिटमस पेपर पर प्रभाव नहीं पड़ेगा, लेकिन जो गीला लिटमस पेपर होगा सल्फर डाइऑक्साइड, उसमें किससे अभिक्रिया करेगी? हाइड्रो सॉरी जल से। किससे अभिक्रिया करेगी? जल से, क्योंकि गीला है वो, उसके अंदर जल है, और ऐसा करने के बाद वो सल्फ्यूरस अम्ल बना लेगी। देखिए एस टू एस ओ कितने हैं? तीन। अगर चार होते तो सल्फ्यूरिक अम्ल, तीन है तो सल्फ्यूरस अम्ल। क्या बना लेगी? सल्फ्यूरस अम्ल। यही पूछ रहा है वो कि गैस की क्रिया क्या होगी। सूखे लिटमस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, सल्फर डाइऑक्साइड थी ऐसे ही चली जाएगी। दूसरा, गीले लिटमस पेपर पर मतलब सल्फर डाइऑक्साइड किससे अभिक्रिया करेगी? हाइड्रोजन से, सॉरी जल से, और क्या बने लेगी? सल्फ्यूरस अम्ल। क्या बना लेगी? सल्फ्यूरस अम्ल। दूसरा कह रहा है ऊपर की अभिक्रियाओं के लिए संतुलित रासायनिक अभिक्रिया लिखिए। हमने लिख दी संतुलित रासायनिक अभिक्रिया, ये संतुलित ही है, इसमें हमें कुछ नहीं करना, ये क्या है? संतुलित है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर टेन, लोहे को जंग से बचाने के लिए दो तरीके बताइए। क्या तरीके होंगे लोहे को जंग से बचाने के, बताइए। अगर लोहे को जंग से बचाना है तो क्या तरीके होंगे? बताया था लोहे पर जंग लगना या धातुओं का संक्षारण। तो क्या करेंगे सर? पहला तो हम गैल्वनीकरण कर देंगे। क्या कर देंगे? गैल्वनीकरण या यशद लेपन। क्या कर देंगे? यशद लेपन। ये क्या होता है? इसमें क्या करते हैं कि लोहे पर किसकी परत चढ़ा देते हैं? एफ ई पर किसकी परत चढ़ा देते हैं? जिंक की परत, जिंक की परत। या दूसरा पेंट कर देंगे उस पर। क्या कर देंगे? पेंट करके। क्या कर देंगे? पेंट कर देंगे। अभी ऊपर आया था ये क्वेश्चन, देखिए कहाँ है, ये रहा। ग्रीस लगा देंगे, पेंट लगा देंगे, जिंक की परत चढ़ा देंगे। ठीक है, यही तीनों होंगे। तो दो पूछा है, एक गैल्वनीकरण करेंगे इसका और दूसरा पेंट कर देंगे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, दस हो गया। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, ऑक्सीजन के साथ संयुक्त होकर अधातु कैसा ऑक्साइड बनाती है? कोई भी अधातु होगी, कौन सी अधातु? कोई भी अधातु, मान लीजिए सल्फर है, क्या है? सल्फर। दूसरे पेन से लिख देता हूँ। मान लीजिए सल्फर है, इसने ऑक्सीजन से अभिक्रिया की तो क्या बनाया? Sulphur dioxide. क्या बनाया? Sulphur dioxide. दूसरा, और एग्जाम्पल आप ले सकते हैं कार्बन, कार्बन ने ऑक्सीजन से अभिक्रिया की तो क्या बना? Carbon dioxide. Nitrogen, nitrogen ने ऑक्सीजन से अभिक्रिया की तो नाइट्रोजन डाइऑक्साइड। ये सब क्या है? अम्लीय। कैसे होते हैं? अम्लीय ऑक्साइड। तो क्या बनाती है? अम्लीय ऑक्साइड। अधिकतर क्या बनाती है? अम्लीय ऑक्साइड। लेकिन कभी-कभी उदासीन भी बना देती है ऑक्साइड। जैसे हाइड्रोजन से अभिक्रिया की ऑक्सीजन ने तो पानी बन जाता है, एच टू ओ। क्या बन जाता है? पानी। या कार्बन से अभी, कार्बन ने अभिक्रिया की ऑक्सीजन से तो क्या बन जाता है? Carbon monoxide. तो ये सब क्या है? ये दोनों आपके हैं उदासीन ऑक्साइड। कैसे होते हैं? उदासीन। लेकिन जनरली आपको ये लिखना है कि ऑक्सीजन के साथ संयोग होकर अधातु कैसा ऑक्साइड बनाती है? अम्लीय। कैसा बनाती है? अम्लीय। और अगर यहाँ पर पूछता वो धातुएं, क्या पूछता? धातुएं, तो धातुएं कैसा बनाती है? क्षारीय। कैसा बनाती है? क्षारीय। कैसे ऑक्साइड बनाती है? क्षारीय ऑक्साइड। ठीक है, ये आपको याद रखना है। धातुएं कैसा ऑक्साइड बनाएगी? क्षारीय। और अधातुएं कैसा ऑक्साइड बनाएगी? अम्लीय ऑक्साइड। ठीक है, चलिए next question, question number next है हमारा, ये हो गया हमारा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दस हो गया, ग्यारह हो गया। क्वेश्चन नंबर बारह देखिए, कारण बताइए। प्लेटिनम, सोना और चांदी का उपयोग आभूषण बनाने के लिए किया जाता है, क्यों किया जाता है? क्यों किया जाता है बताइए। दूसरा, इन, पहला तो इनकी क्रियाशीलता भी कम है। क्या है क्रियाशीलता? कम होती है। ये जल्दी से संक्षारित नहीं होते। क्रियाशीलता क्या होती है? कम। क्रियाशीलता क्या होती है? कम। संक्षारित नहीं होते, संक्षारित नहीं होते जल्दी से, संक्षारित नहीं होते, जल्दी से नहीं होते। ठीक है, और इसमें एक चमक होती है, धात्विक चमक, जो ज़्यादा लंबे समय तक रह सकती है। धात्विक चमक तो सभी में होती है, लेकिन जो लंबे समय तक रहेगी, लंबे समय तक रहेगी। ठीक है, इसलिए जो धातुएं होती हैं उनका प्रयोग किस धातुओं का? प्लेटिनम, सोना और चांदी, इनका आभूषण बनाने में किया जाता है। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जाता है। Question number B, sodium, potassium तथा लिथियम को तेल के अंदर संग्रहित किया जाता है क्यों? बताना है आपको, सोडियम, पोटेशियम और लिथियम क्यों किया जाता है इनको तेल के अंदर? क्यों? क्योंकि ये ज़्यादा क्रियाशील होती हैं। कैसी होती हैं? अधिक क्रियाशील। सर अधिक क्रियाशील होने की वजह से क्या हुआ? तो जैसे ही आपने इसको खुले में रखा, किसमें रखा? खुले में। तो खुले में रखा तो खुले में रखने पर ये क्या कर देगी? आग पकड़ लेंगी, आग पकड़ लेती हैं।
ठीक है, तो इन्हें सुरक्षित रखने के लिए केरोसिन ऑयल, जिसे मिट्टी का तेल भी बोलते हैं, उसके अंदर डुबोकर रखा जाता है। ठीक है, तो ये इसका रीजन होता है। क्या कि अधिक क्रियाशील होती है, खुले में रखने पर ऑक्सीजन से अभिक्रिया करके आग पकड़ लेगी। तीसरा नंबर सी, एल्यूमिनियम। एल्यूमिनियम अत्यंत अभिक्रियाशील धातु है, फिर भी इसका उपयोग खाना बनाने वाले बर्तनों के लिए किया जाता है, क्यों? इसका कारण ये है क्योंकि एल्यूमिनियम को खाना बनाने वाले बर्तन में क्यों प्रयुक्त किया जाता है, आपको बताना है। क्योंकि जो एल्यूमिनियम होता है, एल्यूमिनियम वो ऑक्सीजन से अभिक्रिया करके एल्यूमिनियम ऑक्साइड बना लेता है, A L two O three. क्या बना लेता है? Aluminium oxide. क्या बना लेता है? Aluminium oxide. इसको बैलेंस कर लेना, तीन दूनी छः तीन। क्या बना लेता है? Aluminium oxide. और जो एल्यूमिनियम ऑक्साइड की परत बन जाती है वो एल्यूमिनियम की सतह को संक्षारित होने से बचा लेती है। जो एल्यूमिनियम की परत बन गई, समझिए आपने एक एल्यूमिनियम लिया, इसको रख दिया, अब क्या होगा, ये ऑक्सीजन से अभिक्रिया करेगी और इसके ऊपर एक परत जम जाएगी। किसकी परत जम जाएगी? एल्यूमिनियम ऑक्साइड की। किसकी परत जम जाएगी? एल्यूमिनियम ऑक्साइड की। और ये एल्यूमिनियम ऑक्साइड किसकी सुरक्षा करती है? एल्यूमिनियम की तो करती है, साथ के साथ इसके अंदर जो खाना रखा हुआ है उसकी भी क्या करती है? सुरक्षा करती है। फोर्थ डी, निष्कर्षण प्रक्रम में कार्बोनेट एवं अल-, अ, सल्फाइड अयस्क को ऑक्साइड में परिवर्तित किया जाता है, ऐसा क्यों किया जाता है? ठीक है, मतलब जब भी, ये मैंने आपको पढ़ाया भी था कि जब भी किसी भी धातु का निष्कर्षण या शोधन किया जाएगा तो उसके कार्बोनेट, किसको, जैसे कैल्शियम कार्बोनेट हो गया, जैसे क्या हो गया कैल्शियम कार्बोनेट, जैसे कैल्शियम कार्बोनेट हो गया सी ए सी ओ थ्री या सल्फाइड अयस्क हो गया, उसको सबको ऑक्साइड में परिवर्तित किया जाता है। किसमें किया जाता है? ऑक्साइड में। क्यों किया जाता है? क्योंकि जितनी भी धातु होती हैं उनको उनके ऑक्साइड से प्राप्त करना आसान होता है एज कंपेयर टू कार्बोनेट और सल्फाइड। दोबारा सुन लीजिए, जो धातुएं होती है उनको ऑक्साइड से प्राप्त करना आसान होता है किसके कंपेयर में? कार्बोनेट और सल्फाइड अयस्क के कंपेयर में। इसलिए किसका यूज किया जाता है? किसका यूज किया जाता है? ऑक्साइड अयस्क का। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देकर बताता हूँ, जैसे जिंक का एक अयस्क होता है सल्फाइड अयस्क जेड एन एस, इसका वायु की उपस्थिति में भर्जन किया जाता है। क्या किया जाता है? भर्जन। कौन सा अयस्क है ये? सल्फाइड। क्या है ये? सल्फाइड अयस्क। तो भर्जन करने पर क्या बन जाता है? ये बन जाता है ऑक्साइड अयस्क में परिवर्तित हो जाता है। और इस ऑक्साइड अयस्क से आप धातु यानी कि जिंक का निष्कर्षण आसानी से किया जाता है। किसके कंपेयर में? जेड एन एस के कंपेयर में। और अगर कार्बोनेट का एग्जाम्पल देना देखना है तो Z N C O three, इसका किया जाता है निस्तापन वायु की अनुपस्थिति में। भर्जन और निस्तापन में क्या अंतर होता है कि भर्जन वायु की उपस्थिति में होता है और निस्तापन वायु की अनुपस्थिति में। ठीक है, क्या बन जाता है? Zinc oxide plus carbon dioxide. यहाँ पर भी किसमें परिवर्तित किया हमने? दोनों प्रोसेस में हमने भर्जन में भी और निस्तापन में भी किसमें परिवर्तित किया है? ऑक्साइड में। किसमें किया है? ऑक्साइड में। ठीक है, अब अगर इस ऑक्साइड का जो बना है जेड एन ओ, इसका अपचयन कर दे कार्बन के साथ तो जिंक आसानी से हमें प्राप्त हो जाता है और कार्बन मोनोऑक्साइड गैस। तो हमें क्या प्राप्त करना होता है? जिंक। क्या करना होता है? जिंक। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन, ये भी कंप्लीट होता है हमारा। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन। अपने आपने तांबे के मलिन बर्तन को नींबू या इमली के रस से साफ करते अवश्य देखा होगा। यह खट्टे पदार्थ बर्तन को साफ करने में क्यों प्रभावी है? आपको बताना है क्यों ऐसा होता है। इसका मतलब ये होगा कि हमने क्या हुआ, तांबे के मलिन बर्तन को नींबू या इमली, नींबू या इमली कैसा होता है? इसका स्वाद अम्लीय होता है। कैसे होते हैं ये? अम्लीय। रस से साफ करते अवश्य देखा होगा। यह खट्टे पदार्थ बर्तन को साफ करने में क्यों प्रभावी है? यानी कि हम किसी चीज़ में अम्ल का यूज कर रहे हैं, इसका मतलब वो क्षारीय हो रहा होगा। क्या हो रहा होगा? क्षारीय। और दोनों मिलेंगे उसको क्या बना देंगे? उदासीन। इतना समझ लीजिए कॉन्सेप्ट, दोबारा समझ लीजिए। नींबू या इमली का यूज करते हैं, नींबू का आपने देखा होगा तांबे के बर्तन गंदे हो जाते हैं तो नींबू वगैरह डालकर साफ करते हैं, घर में देखा होगा खूब करते हैं इसको। ठीक है, क्यों? नींबू होता है अम्लीय, इसका मतलब वहाँ पर क्षारीय बन रहा होगा, क्षारीय को हमें दूर करना है। क्षारीय को दूर, अम्ल को दूर करना है तो कैसे दूर करेंगे? क्षारीय मिलाकर। क्षारीय को दूर करना है अम्ल मिलाकर उदासीन विलयन बना लेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर क्या होता है कि जो आपके पास तांबे के बर्तन होते हैं, किसके बर्तन होते हैं? तांबे के। तांबे के बर्तन जब, जब तांबा हमारे वायुमंडल में क्या होती है? ऑक्सीजन और नमी भी होती है। क्या होती है? नमी। इससे अभिक्रिया करता है तथा तो क्या होता है कि कार्बन डाइऑक्साइड गैस के कारण कार्बन डाइऑक्साइड भी बन जाती है। उस कार्बन डाइऑक्साइड गैस के कारण जो कॉपर कार्बोनेट की हरी परत जम जाएगी, सी you C O three की कैसी परत? हरी परत। कैसी परत जम जाएगी? हरी परत। और ये परत जो होती है कैसी प्रकृति की होती है? क्षारीय। कैसी प्रकृति की होती है? क्षारीय। तो क्षारीय प्रकृति को उदासीन करने के लिए इसमें क्षार मिलाएंगे या अम्ल मिलाएंगे बताइए? तो क्या मिलाएंगे इसमें? अम्ल मिलाएंगे। तो ऐसा करने से क्या हो जाता है कि वो बर्तन साफ हो जाते हैं। दोबारा समझिए, दोबारा समझ लीजिए, नहीं समझ में आया तो देखिए एक बार फिर समझा देता हूँ आपको क्या है प्रोसेस। देखिए जैसे मान लीजिए आपने खाना बनाया है, खाने बनाने में यूज किया है तांबे के बर्तन का। किसका यूज किया है? तांबे के बर्तन का। नीचे समझ लीजिए, तांबे के बर्तन का, तांबा मतलब कॉपर, ठीक है, कॉपर के बर्तन का यूज किया है। अब कॉपर ऑक्सीजन से अभिक्रिया करेगा और नमी से अभिक्रिया करेगा। किससे? ऑक्सीजन और नमी से। तो ये क्या काम करता है? कॉपर कार्बोनेट बना लेता है कार्बन डाइऑक्साइड की उपस्थिति में। क्या बना लेता है? Copper carbonate. और इसका रंग कैसा हो जाता है? हरा, हरा रंग की एक परत जम गई। और इसकी प्रकृति कैसी होती है? क्षार की है। कैसी होती है? क्षारीय। इसकी प्रकृति क्या होती है? क्षारीय। अब इसमें आप क्या मिलाएंगे उदासीन करने के लिए? अम्ल। क्या मिलाएंगे? अम्ल। और वो अम्ल क्या होगा? नींबू या इमली का रस, नींबू या इमली का रस। तो ऐसा करने से अगर आपने कॉपर कार्बोनेट लिया, क्या लिया? कॉपर कार्बोनेट, इसमें मिला दिया सिट्रिक एसिड यानी कि साइट्रिक अम्ल, इनमें पाया जाता है साइट्रिक अम्ल। तो ऐसा करने से क्या बन जाता है? कॉपर साइट्रेट बनता है। कॉपर साइट्रेट, कौन सी गैस निकलती है? कार्बन डाइऑक्साइड और पानी। ठीक है, तो हम क्यों यूज करते हैं किसका? तांबे के मलिन बर्तन नींबू या इमली से धोने में, क्योंकि नींबू या इमली कैसी होती है? अम्लीय, और तांबा ऑक्सीजन और नमी से अभिक्रिया करके क्या बना लेता है? क्षारीय, एक हरी सी परत बना लेता है। तो उसको अम्ल के द्वारा क्या कर दिया जाता है? उदासीन कर दिया जाता है। क्वेश्चन नंबर 14, रासायनिक गुणधर्म के आधार पर धातुओं एवं अधातुओं में विभेद कीजिए। किसके आधार पर? रासायनिक गुण के आधार पर। ठीक है, तो रासायनिक गुण के आधार पर क्वेश्चन नंबर कौन सा है ये? 14।
धातु और किसमें अंतर बताना है आपको? अधातुओं में। किसमें? धातु में और अधातु में, दोनों में क्या बताना है आपको? अंतर। तो एक तो मैंने अभी आपको बताया था कि जो धातुएं होती हैं वो क्षारीय ऑक्साइड बनाती हैं। कैसा ऑक्साइड बनाती हैं? क्षारीय ऑक्साइड। और जो अधातु होती हैं वो अधिकांशतः कैसा ऑक्साइड बनाती है? अम्लीय ऑक्साइड। कैसा ऑक्साइड बनाती है? अम्लीय ऑक्साइड बनाती है। ठीक है, पहला अंतर तो ये है अधातु और अधातु का। दूसरा क्या होता है, जितनी भी धातु होती हैं, दूसरा धातु जो होती हैं वो अपचायक होती हैं। कैसी होती हैं? अपचायक। और जो अधातुएं होती हैं वे ऑक्सीकारक होती हैं या उपचायक होती हैं। कैसी होती हैं? उपचायक। तीसरा अंतर, धातुएं जो होती हैं वो इलेक्ट्रॉन का त्याग करती हैं। इलेक्ट्रॉन का क्या करती हैं? त्याग। जैसे सोडियम है तो ये सोडियम एक इलेक्ट्रॉन का क्या कर देगी? त्याग। और तीस इसमें क्या आएगा, जो अधातुएं होती हैं वो इलेक्ट्रॉन को क्या करती हैं? ग्रहण करती हैं। जैसे क्लोरीन एक इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करेगा तो क्या बन जाएगा? Cl minus. Fourth, धातुएं जो होती हैं जल से हाइड्रोजन को विस्थापित कर देती हैं। जल से हाइड्रोजन को विस्थापित कर देती हैं, विस्थापित कर देती हैं, और ये ऐसा नहीं कर पाती। अधातुएं होती हैं वो क्या, जो अधातुएं होती हैं जल या भाप से अभिक्रिया नहीं करती, ना जल से ना भाप से, जल या भाप से अभिक्रिया नहीं करती। कितने अंतर पूछे थे? नहीं करती। अंतर बताने थे, कितने भी लिख दीजिए, ठीक है। तो और अंतर आप लिख सकते हैं, ठीक है। ये मैंने आपको चार अंतर बता दिए इसके। चलिए देखते हैं आज का अपना next question, second last question, important question है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। एक व्यक्ति प्रत्येक घर में सुनार बनकर जाता है। एक व्यक्ति है प्रत्येक घर में सुनार बनकर जाता है। उसने पुराने एवं मलिन सोने के आभूषण में पहली जैसी चमक पैदा करने का ढोंग रचाया। कोई संदेह के बिना ही एक महिला अपने सोने के कंगन उसे देती है, जिसे वह एक विशेष विलयन में डाल देता है। कंगन नए की तरह चमकने लगते हैं, लेकिन उनका वजन अत्यंत कम हो जाता है। वह महिला बहुत दुखी होती है तथा तर्क वितर्क के पश्चात उस व्यक्ति को झुकना पड़ता है। एक जासूस की तरह क्या आप उस विलयन की प्रकृति के बारे में बता सकते हैं? ये क्वेश्चन है, बताना है इसमें आपको क्या होगा।
देखिए, एक टॉपिक होता है अम्लराज। क्या होता है? अम्लराज। क्या होता है? देखिए, एक टॉपिक था इसमें अम्लराज, इसको एक्वा रेजिया भी बोलते हैं, अम्लराज या एक्वा रेजिया। अगर आप तीन भाग एच सी एल के लिए, एच सी एल भी कैसा? सांद्र, और एक भाग किसका ले? नाइट्रिक अम्ल का, एच एन ओ थ्री का। किसका ले? एच एन ओ थ्री, ये भी कैसा होना चाहिए? सांद्र। तो इसको बोलते हैं हम एक्वा रेजिया। क्या बोलते हैं? एक्वा रेजिया। अब ये जो मिश्रण बना है, इस मिश्रण के अंदर, मिश्रण के अंदर इतनी ज़्यादा क्षमता है, ये सोने को भी गला सकता है। सोने को क्या कर देता है? ये गला देता है, सोने को गला देता है। तो आपने देखा होगा कि जब हमारी माता या बहनें किसी भी सुनार के पास जाती हैं कि ये मेरे सोने के कंगन हैं या सोने की अंगूठी है, इसमें चमक नहीं आ रही, ये गंदा हो गया है, डल हो गया है, इसमें चमक ला दीजिए, तो वो क्या काम करते हैं, एक प्याला सा होता है उनके पास, उसमें लिक्विड भरा होता है। वो लिक्विड क्या होता है? अम्लराज। क्या होता है वो लिक्विड? अम्लराज। इस अम्लराज में ही क्या होता है, ये जो अम्लराज है, एक मिनट, अम्लराज, उनके पास जो लिक्विड भरा होता है वो कौन सा होता है? अम्लराज या एक्वा रेजिया। दूसरा नाम क्या होता है इसका? एक्वा रेजिया। उसको जो सोने की अंगूठी है, कंगन है, उसको उसमें डुबाएगा और डुबाने के बाद जैसे ही निकालेगा वो बिल्कुल चमक हो जाएगी उसके ऊपर। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि वो जो सोना है वो उसमें घुलने लगता है, क्योंकि अम्लराज सोने को क्या कर देता है? गला देता है। और धीरे धीरे अगर आपने 10 ग्राम का दिया है और थोड़ी देर भी छोड़ दिया तो ये नौ, साढ़े नौ ग्राम का रह जाएगा, नौ, साढ़े नौ ग्राम का। औरत खुश होकर आएंगी कि मेरे कंगन चमक गए या मेरी अंगूठी चमक गई, लेकिन नुकसान भी तो बहुत ज़्यादा हो जाता है, क्योंकि एक ग्राम सोने की कीमत आप समझते हो आज के टाइम में छः से सात हज़ार रुपये के आसपास है, एक ही ग्राम की, या आधा ग्राम ख़त्म हो गया तो तीन हज़ार रुपये गए। ठीक है, तो क्या होता है, वो जो विलयन होता है वो विलयन कौन सा होता है? अम्ल राज। यही वो पूछना चाह रहा है कि कौन सा विलयन है, तो कौन सा विलयन है? अम्ल राज। ठीक है, चलिए आज का लास्ट क्वेश्चन है NCERT का चैप्टर नंबर 3 का। ठीक है, तो आप सभी को शेयर कीजिए वीडियो को, अच्छी लगे तो अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कराइए सभी से चैनल को। Chapter number, sorry question number 16, गर्म जल का टैंक बनाने में, इसको रफ कर देता हूँ, अच्छे से दिखेगा आपको।
गर्म जल का टैंक बनाने में तांबे का उपयोग होता है, परंतु इस्पात, इस्पात लोहे की एक मिश्र धातु होती है, लोहे में कार्बन मिलाने पर बनता है, का नहीं, इसका कारण आपको बताना है। गर्म जल का टैंक बनाने में किसका प्रयोग करते हैं? तांबे का। इस्पात का क्यों नहीं करते, ये आपको बनाना है, बताना है, सॉरी क्यों नहीं करते। जो तांबा होता है वो उष्मा का सुचालक होता है। उष्मा का क्या होता है? सुचालक होता। तो इस्पात भी उष्मा का सुचालक है, लेकिन ये अच्छा सुचालक नहीं होता, थोड़ा कम होता है। किसके कंपेयर में? तांबे के। अच्छा सुचालक नहीं होता, ठीक है। दूसरा, जो कॉपर होता है वो जल से अभिक्रिया नहीं करता। भाई जल का टैंक बनाना है, अगर जल से ही अभिक्रिया करने लगे, पता चला आपको जल पीना था, आप पी रहे हैं दूषित जल, या उसके अंदर कुछ मिला हुआ है, कुछ इम्प्योरिटी उसके अंदर मिल गई है, तांबा मिल जाता तो, तो जल से या भाप से भी अभिक्रिया नहीं करता। कौन? तांबा अभिक्रिया नहीं करता। इसलिए आपने देखा होगा तांबे के ही यूज किए जाते हैं नल वगैरह में या पाइप वगैरह में, तांबे के ही जो इंस्ट्रूमेंट है वो यूज किए जाते हैं। और जो इस्पात है वो जल से अभिक्रिया कर लेता है और इसमें जंग भी लग जाता है, जल से अभिक्रिया करता है वह इसमें जंग भी लगता है, इसमें क्या लगता है? जंग भी लगता है, ठीक है। तो इस तरह से हमारे एनसीईआरटी का चैप्टर नंबर थ्री भी कंप्लीट होता है। इसके बाद हमारा चैप्टर नंबर फोर आएगा, लास्ट चैप्टर होगा केमिस्ट्री का, फिर हम बायो स्टार्ट करेंगे, ठीक है। मिलते हैं नई वीडियो के साथ, धन्यवाद।